हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। तो फाइनली हम स्टार्ट करें अपने MCQ सीरीज फॉर gpat. तो Carewell Gpat पर हम सबसे पहले स्टार्ट कर रहे थे अपनी general pharmacology, और इसके लिए हमने कल एक video भी कवर की थी जिसमें हमने इसका बेसिक इंट्रोडक्शन जाना था Pharmacology के बारे में कि Pharmacology क्या है और कैसे, ठीक है। वहाँ पर कुछ लोगों ने कमेंट्स बोला कि सर हमको क्या चाहिए, थोड़ा सा बेसिक इंट्रोडक्शन भी साथ में चाहिए, then हमको MCQ चाहिए। तो चलो थोड़ी सी इसके बारे में भी बात करते हैं। तो यहाँ पर हम क्या समझने वाले हैं, अपने दस MCQ जो आपको इस तरह यहाँ मिल जाएंगे, और साथ में एक MCQ जो ग्यारह होगा वो मैं आपसे पूछूंगा, वो आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। तो video को आपको पूरा देखना है। बाकी जो भी MCQ यहाँ होने वाले हैं आपको क्या करना है, थोड़ा सा यहाँ पर पॉज, यानी कि मैं यहाँ पर जब बोलूँगा आपको थोड़ा अपने दिमाग भी चलाना है, आपको थोड़ा सा सोचना है कि क्या कैसे होने वाला है और क्या आंसर हो सकता है। बाकी मैं साथ में एक्सप्लेनेशन के बारे में बात करूँ।
हमारी क्या थी?
वैसे तो कल हमने इसके बारे में डिटेल्स में बात की थी, एक छोटा सा बेसिक इंट्रो आप समझ लो।
करूंगा।
तो जैसे मान लो हमारी एक ह्यूमन बॉडी है, ठीक है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर। अब हमारे पास एक होता है ड्रग, तो जब हम कोई भी ड्रग खाते हैं तो वो हमारी ह्यूमन बॉडी के अंदर जाता है। तो एक्चुअल में जो हमारी Pharmacology है वो हमारी इन्हीं दोनों का रिलेशनशिप हमको बताती है कि जो हमारा ड्रग है वो इस बॉडी से कैसे कनेक्ट है। तो इसके लिए हमारे यहाँ पर क्या है, दो काम हो रहे थे। पहला क्या है कि जैसे हम कोई भी ड्रग अपनी बॉडी में खा रहे थे तो हमको भाई कोई भी हम ड्रग खा रहे हैं इसलिए खा रहे हैं कि वो ड्रग हमारी बॉडी में जाके काम करे। एग्जाम्पल जैसे मैं अगर फीवर आ रहा है तो फीवर को कम करने के लिए हम पैरासीटामोल खा रहे हैं, तो हमारा मेन मोटिव यही है कि जो पैरासीटामोल हम खा रहे हैं वो हमारे क्या करे, इस फीवर को जाकर रिड्यूस कर दे। तो ये हमारा आता है डायनेमिक के अंदर कि कोई भी जो ड्रग हमने अपनी बॉडी में लिया तो वो ड्रग कैसे काम करेगा हमारी बॉडी में जाके, इसको हम पढ़ते हैं फार्माकोडायनेमिक के अंदर। अब जो ड्रग हमारी बॉडी में गया तो बॉडी भी तो कुछ फंक्शन करेगी ना हमारे ड्रग के साथ में, तो जो बॉडी हमारे ड्रग के साथ करती है उसको हम बोलते हैं फार्माकोकाइनेटिक, यानी कि what does drug do to the body, drug हमारी बॉडी के साथ क्या कर रहा है, हमको ठीक कर रहा है, वो हमारा आता है फार्माको डायनेमिक के अंदर। और what does body do to the drug, हमारी बॉडी ड्रग के साथ क्या कर रही है वो आता है हमारा फार्माकोकाइनेटिक के अंदर। इसके अंदर हमारी चार चीज़ें आती थी, A D M E, absorption, distribution, metabolism, excretion. सबसे पहले हमारा ब्लड में पहुंचेगा, फिर हमारी साइट ऑफ एक्शन यानी कि जहाँ पे हमारा एक्शन दिखाना है, बीमारी है, वहाँ पहुंचेगा, then हमारी बॉडी में वो मेटाबोलाइज यानी कि इनएक्टिव हो जाएगा वो ड्रग, then हमारी बॉडी से वो बाद में बाहर निकल जाएगा। तो एक शॉर्ट बेसिक इंट्रो था, बाकी जो डिटेल video है वो मैंने ऑलरेडी पढ़ा दी है। अब चलिए हम डायरेक्टली अपने जो है क्वेश्चंस के ऊपर चलते हैं और समझते हैं कि कैसे क्या होने वाला है। तो सबसे पहला हमारे यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि the quantitative study of movement of drug in through and out of body it is transform is called है। तो देखो GPAT का पहला रूल क्या है कि आपको घबराना नहीं है, यानी कि सिंपल सी बात यह है कि कोई भी क्वेश्चन आता है ना तो एकदम समझ में नहीं आता फर्स्ट टाइम ही, हमें ऐसा नहीं है कि एकदम आपका सब क्रिस्टल क्लियर रखा है, पहले से दे चुके हो बहुत बार। आपको क्वेश्चन को सबसे पहले समझना है थोड़ा सा तोड़ तोड़ के। तो देखो यहाँ पे कॉमा भी आपके लिए लगा है। तो पहला क्वेश्चन है the quantitative study of movement of drug, यानी कि ड्रग ड्रग है जो हमारा उसकी मूवमेंट के बारे में यहाँ पर क्या हो रही है, बात हो रही है। तो याद करो मूवमेंट के बारे में हो रही है, और मैंने आपको क्या बताया था कि जो हमारी ह्यूमन बॉडी है उसमें जो हमारा ड्रग है वो हमारा यहाँ पे अंदर आया और कैसे हमारी बॉडी में मूवमेंट कर रहा है, यानी कि हमारी बॉडी उस ड्रग के साथ क्या कर रही है, हमारे किसके अंदर आता है, फार्माकोकाइनेटिक के अंदर आता है। यानी कि सिंपली यहाँ पर आपको बस पहला ही वर्ड यहाँ पे पकड़ में आ गया कि मूवमेंट ऑफ ड्रग के बारे में बात हो रही है, तो यहाँ बात होगी हमारी फार्माकोकाइनेटिक के अंदर। आपको जरूरत ही नहीं है कि आप पूरा या क्वेश्चन वगैरह देखो, पर एक बार हमें फिर भी क्रॉस चेक करना है, आगे कुछ ट्विस्ट ना हो। तो यहाँ पर है through and out of the body, यानी कि बॉडी में मूवमेंट कर रहा है और बॉडी से बाहर भी जा रहा है, it's transformation, यानी कि उसमें ट्रांसफॉर्मेशन भी हो रहा है। तो आपको बताया कि हमारा जो फार्माकोकाइनेटिक है उसके अंदर आता है हमारा A D M E absorption distribution metabolism excretion. Excretion मतलब बाहर आना, तो यहाँ पर आउट ऑफ द बॉडी मतलब क्या एक्सक्रीशन है, यानी कि बॉडी से वो ड्रग बाहर भी आ रहा है। तो नो डाउट हमारा इसका आंसर क्या होने वाला है, फार्मेकोकाइनेटिक। तो अब अगर हम बात करें यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, पहले इसका आंसर देखोगे आपको यहाँ मिल जाएगा आंसर क्या हमारा बी है। और यहाँ पर सारी प्रोसेस आपको जहाँ एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा तो सारी प्रोसेस लिखी है कि जो फार्मेकोकाइनेटिक है उसमें ए डी एम ई चारों आती है हमारी और कैसे क्या मूवमेंट होती है, आप चाहो पॉज करके यहाँ पर पढ़ सकते हो, ठीक है। बाकी मैंने समझा दिया आपको। अब सेकंड क्वेश्चन के ऊपर अगर हम चलें तो यहाँ पर क्वेश्चन आता है हमारा what does pharmacokinetic include, यानी कि फार्मेकोकाइनेटिक हमारा क्या इंक्लूड करता है। तो यहाँ आता है distribution of drug in the organism, organism के अंदर डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, ड्रग बायो ट्रांसफॉर्मेशन। अब आपको ये वर्ड भी पता होना चाहिए। तो जैसे हमारा यहाँ पर जो फार्मेकोकाइनेटिक था वहाँ पर ए डी एम ई हमारी चार चीज़ आ रही थी और ए डी एम ई में जो हमारे यहाँ पर मेटाबॉलिज्म है, इसी मेटाबॉलिज्म को हम जो है बायो ट्रांसफॉर्मेशन नाम से भी जानते हैं। तो जिन लोगों को ये पता होगा वो यहाँ समझ रहे होंगे, वरना लोग इस पर डाउट कर जाएंगे। तो इसलिए आपको जो उसके अदर नेम है वो भी पता होने चाहिए। तो ड्रग बायो ट्रांसफॉर्मेशन भी होता है, डिस्ट्रीब्यूशन भी होता है, बाकी एक्सक्रीशन तो हमारा लास्ट में होता ही है। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या आ जाएगा, ऑल ऑफ द अबव की जो हमारी फार्मेकोकाइनेटिक है उसमें चारों ही ये तीनों चीज़ें हमारे यहाँ होती हैं, एब्जॉर्प्शन भी हमारा एक एडवांस में यहाँ पर होता है। चलिए तो हमारा अब यहाँ पर आंसर इसका क्या है, डी है, जो आपको दिख रहा होगा ऑल ऑफ द अबव। अब हमारा थर्ड क्वेश्चन यहाँ पर आता है फार्माकोडायनेमिक इन्वॉल्व। तो फार्माकोडायनेमिक को काइनेटिक को आपने पढ़ लिया, अगर डायनेमिक के बारे में बात करें तो यहाँ पर हमारा मतलब सिंपल सा फंडा हमको अच्छे से याद है कि हमारी बॉडी के साथ ड्रग क्या करता है, यानी कि ड्रग अपना एक्शन कैसे शो करता है। तो पहले यहाँ क्या है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, यानी कि ये हमारा एक राइट आंसर हो सकता है, लेकिन मैंने पहले ही बोला आपको पूरे ऑप्शन पढ़ने हैं। तो यहाँ क्या है biological and therapeutic effect of drug. तो भाई ड्रग अपना इफेक्ट भी दिखाता है डायनेमिक, यानी कि अगर अपना एक्शन दिखा रहा है तो अपना इफेक्ट भी शो करेगा, तो ये भी एक करेक्ट है। जब दो हो गए तो यहाँ ड्रग इंटरेक्शन तो हमारा होता ही होता है इसके अंदर, तो हमारा देखा जाए ऑल ऑफ द अबव इसमें क्या आ जाएगा, डायरेक्ट इसका आंसर यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा। तो ये हमारा तीसरे का यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, यानी कि ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। अब फोर यहाँ पर आपको सारा एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा कैसे क्या है, आप यहाँ देख भी सकते हो, ठीक है, चलिए पढ़ लेना। बाकी यहाँ अगर बात करें फोर्थ के बारे में तो which of the following statement regarding drug administration is incorrect. तो यहाँ पर ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन क्या होता है, जब हम कोई भी हमारी जो बॉडी है वो अपने मतलब ड्रग को कैसे हम खा रहे हैं, तो उस एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में कुछ यहाँ स्टेटमेंट लिखे हमको पता लगाना है कि कौन सा हमारा क्या है इनकरेक्ट है, यानी कि गलत है। आपको इस तरह क्वेश्चन को समझना है थोड़ा सा काल्म होके। पहला हमारा है when drug is administered by injection there is very rapid response of drug, यानी कि जब ड्रग हमारा इंजेक्शन के द्वारा दिया जाता है तो वो अपना रैपिड एक्शन दिखाता है। तो भाई हमको पता है इंजेक्शन से हमारे पेरेंटल ड्रग दिए जाते हैं और पेरेंटल ड्रग हमारे काफ़ी जल्दी एक्शन शो करते हैं, तो ये हमारा एक करेक्ट स्टेटमेंट है, इनकरेक्ट नहीं है। सेकंड हमारा आता है by parenteral route the drug go directly into the blood so no objection is required, no absorption. पर यहाँ पर देखा जाए पेरेंटरल रूट के द्वारा जब हमारा ड्रग दिया जाता है तो वो डायरेक्टली ब्लड में आता है, तो भाई जब ब्लड में पहले से पहुंच गया तो अलग से एब्जॉर्प्शन उसका होगा नहीं, तो ये भी हमारा एक क्या है करेक्ट स्टेटमेंट है हमारा, एकदम ठीक है। <clears throat> थर्ड यहाँ पे आता है parenteral route can be used in case of unconscious can can be used in case of unconscious patient. तो यहाँ पर हमारा ये कह रहा है कि जो पेरेंट्रल रूट है, यानी कि जो हम डायरेक्टली इंजेक्शन वगैरह के थ्रू दबा देते हैं अपनी नस वगैरह या इंट्रामस्कुलर वगैरह इंट्रावेनस में, तो वो हम यूज़ कर सकते हैं अनकॉन्शियस, यानी कि जो पेशेंट हमारे बेहोश हैं। आपको मतलब पता होना बहुत ज़रूरी है। तो अनकॉन्शियस का मतलब क्या है, जो लोग हमारे क्या है बेहोश होंगे, तो जो बेहोश लोग होते हैं क्या उनको हम पेरेंट्रल रूट से दवाई दे सकते हैं? भाई ऑब्वियसली बात है दे सकते हैं। हम उसको ओरल रूट से नहीं दे सकते। जो पेशेंट बेहोश है उसको हम मुँह से दवा नहीं खिला सकते, लेकिन उसको डायरेक्टली हम इंजेक्शन वगैरह लगा सकते हैं। और ऐसा होता भी है, जो कोई कोमा में भी होगा इवन तब भी उसको इंजेक्शन लगा रहे होते हैं या उसको जो मतलब ड्रिप वगैरह वो चढ़ती रहती है, तो ये काम उसका हो जाता है। तो ये भी हमारे क्या करेक्ट स्टेटमेंट है। तो देखा जाए कायदे में चौथा गलत है, लेकिन फिर भी एक बार क्रॉस चेक करने के लिए आपको पढ़ना जरूर है। Parenteral route can not be used in case of unconscious, तो भाई ये तो गलत है कि भाई जो पेशेंट अगर मान लो आ, मतलब बेहोश है तो उसको क्या हम इंजेक्शन नहीं लगा सकते? लगा सकते हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये वाला स्टेटमेंट हमारा गलत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि इन चारों में से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा यहाँ पर हमारा डी है, यानी कि ये वाला स्टेटमेंट हमारा इनकरेक्ट है क्योंकि हम भाई बेहोश वाले पेशेंट को दे सकते हैं इंजेक्शन वगैरह। तो यहाँ आंसर हो जाएगा हमारा डी। चलिए देखते हैं यहाँ क्या है, आंसर हमारा हो गया डी हो गया। <clears throat> फिफ्थ क्वेश्चन हमारा आता है the rate of absorption of a drug is affected by, यानी कि जो रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन है, एब्जॉर्प्शन हमारी क्या चीज़ थी, हमने देखा कि हम कोई भी जो मतलब ड्रग वगैरह खा रहे थे तो हमारे जो स्टमक था, स्टमक में आ जाते थे, स्टमक से हमारे इंटेस्टाइन में गई। अब इंटेस्टाइन से जो हमारी ब्लड वेसल्स होती हैं उनके अंदर जो हमारा मतलब ड्रग है वो जब हमारा पहुंचता है, यानी कि absorption of drug into the blood, यानी कि सिस्टमेटिक ब्लड को ही सिस्टमेटिक सर्कुलेशन पूछते हैं। तो आपको बस जितनी बात है आपको पता लगे ना, हमारी वीडियो का मेन मोटिव यही है, आपको जितने आंसर जितनी चीज़ आपको नई सीखने को मिले वो आपको सीखने को मिलती रहे, आप उनको सीखते जाओ। तो यही हमारा रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन क्या है कि कितनी स्पीड से हमारा जो ड्रग है वो हमारा ब्लड के अंदर एब्जॉर्ब हो रहा है, वो हमारा किस चीज़ पर अफेक्ट करता है। एक एक करके देखते हैं। यहाँ पहला है route of drug administration, okay, यहाँ पे अफेक्ट करता है क्योंकि अगर हम ओरली रूट से देते हैं तो हमारा ड्रग यहाँ पहुँचने में बहुत टाइम लगेगा। वहीं अगर हम डायरेक्टली उसको क्या देते हैं मतलब ब्लड में दे देते हैं तो अच्छी है, बकल रूट से देते हैं तब भी हमारी है, तो हाँ ये चीज़ हमारी अफेक्ट करती है। आगे भी पढ़ते हैं सॉल्युबिलिटी ऑफ ड्रग, हाँ ये भी अफेक्ट करता है कि ड्रग हमारा कितना ज़्यादा सॉल्यूबल है, जितना जल्दी सॉल्यूबल हो जाएगा उतनी ज़्यादा उसकी एब्जॉर्प्शन होगी, तो ये भी अफेक्ट करता है। थर्ड है साइट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, ये तो डिपेंड करता ही है कि हम उसको ओरल रूट से दे रहे हैं कि इंट्रावेनस दे रहे हैं कि इंट्रामस्कुलर दे रहे हैं, तो ये तीनों ही हमारे हैं। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या आ जाएगा, ऑल ऑफ द अबव आ जाएगा, यानी कि तीनों ही ऐसी चीज़ें हैं जो हमारी रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन को अफेक्ट करती हैं। तो आंसर हमारा हो जाएगा यहाँ पर डी हो जाएगा, यानी कि ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा हमारा। सिक्स हमारा यहाँ पर आता है the entry of drug into plasma is known as, यानी कि प्लाज्मा में अगर ड्रग की एंट्री हो। अब यहाँ पर लोग ना कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि प्लाज्मा क्या है, तो आपको बताया कि प्लाज्मा क्या होता है, हमारा जो ब्लड है पूरा का पूरा, उस ब्लड के अंदर हमारे क्या आते हैं कुछ केमिकल, मतलब एक हमारे ब्लड के कंपोनेंट आते हैं, एक हमारा प्लाज्मा आता है, यानी कि मोस्टली हमारा 45 से लेके 50% पार्ट हमारा प्लाज्मा है जिसमें वाटर हमारा कंटेन करता है हमारा जो ब्लड है। तो प्लाज्मा का एंट्री का मतलब क्या है, जो हमारे ब्लड के अंदर एंट्री हो रहा है, तो यानी कि ब्लड हमारा क्या सिस्टमेटिक सर्कुलेशन है, यानी कि the entry of drug into systematic circulation या entry of drug into blood is known as, यानी कि ड्रग जब ब्लड में एंट्री लेता है या सिस्टमेटिक सर्कुलेशन एंट्री लेता है उसको एब्जॉर्प्शन बोलते हैं। यानी कि सिंपल डेफिनेशन से उठा के हमारे यहाँ क्वेश्चन पूछ लिया गया है, कंफ्यूज नहीं होना, आप आराम से इसका आंसर दे सकते हैं। इसका आंसर क्या होगा, एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा, एलिमिनेशन नहीं होगा, मेटाबॉलिज्म नहीं होगा। तीनों को आप जानते हैं डिस्ट्रीब्यूशन जब हमारा ड्रग साइट ऑफ एक्शन पे जा रहा है, सेल्स में डिवाइड हो रहा है, एलिमिनेशन जब बॉडी से बाहर निकल रहा है, और मेटाबॉलिज्म जब ड्रग हमारा एक्टिव से इनएक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है। तो इसका आंसर हमारा यहाँ पर हो जाएगा एब्जॉर्प्शन ए वाला, तो आंसर हमारा ए है। बाकी सभी को यहाँ डिफाइन किया गया तो आप इसको अच्छे से जो है पढ़ सकते हो। बाकी चलिए सेवन्थ अगर हम क्वेश्चन के बारे में बात करें, यहाँ है which kind of absorption mechanism showing in the following picture. तो यहाँ पर एक पिक्चर शो हो रही है, हमको बताना है कि एब्जॉर्प्शन कौन सा चल रहा है। तो एब्जॉर्प्शन के लिए हमारे बहुत सारे तरीके होते हैं, एक हमारा डिफ्यूजन है, एक पैसिव ट्रांसपोर्ट है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट है और फैसिलिटेड है। एक एक करके हम समझते हैं, देन हम यहाँ पर आसानी समझेंगे। डिफ्यूजन मतलब होता है हमारे पास दो रीजन होते हैं, एक हमारा होता है हाई कंसंट्रेशन वाला और एक हमारे पास होता है लो कंसंट्रेशन वाला। तो जब हमारा कोई ड्रग सब्सटेंस है वो हाई से लो की तरफ मूव करता है तो उसको हम बोलते हैं डिफ्यूजन या उसको हम पैसिव ट्रांसपोर्ट बोलते हैं। तो ये दोनों ही केस में क्या हो रहा है, हमारा ड्रग हाई से लो की तरफ जा रहा है। अब अगर हम यहाँ पर इमेज को देखें तो यहाँ पर हमारे चार ड्रग हैं, यहाँ हमारे आठ हैं, तो भाई लो से हाई की तरफ जा रहा है, तो ये दोनों तो हमारे नहीं हो सकते। इस तरह भी आप कर सकते हो, एक एलिमिनेशन मेथड होता है, आपने दो ऑप्शन यहाँ पे हटा दिए। अब यहाँ पर फैसिलिटेड क्या है, ये भी हमारा हाई से लो की तरफ जाता है, यानी कि ये भी एक डिफ्यूजन है, तो ये भी हमारा हट जाएगा क्योंकि ड्रग हमारे लो से हाई की तरफ जा रहे हैं। अब बारी आती है एक्टिव ट्रांसपोर्ट की, तो एक्टिव में हाँ भाई लो से हाई की तरफ जाता है। दूसरा एक्टिव ट्रांसपोर्ट में हमारा क्या है, जब लो से हाई की तरफ जाता है तो हमको एक एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पर आपको साफ साफ दिख रहा है कि जो हमारा एटीपी है वो हमारा यहाँ पर क्या यूज़ हो रहा है, एटीपी से एक फॉस्फेट निकल गया और एडीपी बन रहा है। कितने लोग हैं जो एडीपी की फुल फॉर्म आपको कमेंट सेक्शन में बतानी है, एटीपी और एडीपी की फुल फॉर्म, ठीक है, जितने लोग जानते हैं कमेंट करके बताओ। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा एक्टिव ट्रांसपोर्ट, क्योंकि इसके अंदर हमारा होता है कि जो हमारे सेल हैं वो लो से हाई कंसंट्रेशन मूव करते हैं with the help of energy. तो सारी चीज़ें आपको यहाँ समझ आ रही होगी। तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, सी, यानी कि एक्टिव ट्रांसपोर्ट आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। चलिए अब अगर हम बात करें यहाँ क्वेश्चन नंबर एट्थ की, तो यहाँ आता है the main mechanism of most drug absorption in GI tract, यानी कि जीआई ट्रैक जो हमारा है उसमें मोस्टली कौन सा एब्जॉर्प्शन मेथड हमारा यहाँ पे अप्लाई होता है। हम लोग अच्छे से जानते हैं कि मोस्टली ड्रग, यहाँ पर देखो आपकी थोड़ी नॉलेज भी काम आती है, जरूरी नहीं है हर क्वेश्चन आपको सॉल्व भी करना है। तो हम सिंपल जानते हैं कि जो मोस्ट ऑफ द ड्रग है वो हमारा एक डिफ्यूजन मेथड से जाता है, क्योंकि मोस्टली ड्रग में क्या हो रहा है, जो हमारा हाई कंसंट्रेशन थे लो की तरफ, आप अगर इस वाली में से समझोगे जो इसमें यहाँ देखा था, तो यहाँ मोस्टली ड्रग हमारा क्या होता है हाई कंसंट्रेशन में प्रेजेंट होता है और वो हमारा हाई से लो की तरफ जाता है, जिसको हम डिफ्यूजन बोलते हैं। तो मोस्टली ड्रग हमारा इसी वाले मेथड से क्या होता है, हमारा मूवमेंट करता है। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा देखो क्या, एक्टिव ट्रांसपोर्ट नहीं होगा क्योंकि इसमें लो से हाई जाता है तो कुछ कम ड्रग जाते हैं। फिल्ट्रेशन हमारा यहाँ पे फिल्ट्रेशन में सिर्फ जो एक्वस वाले यानी कि जो वाटर सॉल्यूबल हमारे ड्रग होते हैं सिर्फ वो मूव करते हैं, और हम मोस्ट ऑफ द ड्रग कौन सा खाते हैं, फैट सॉल्यूबल, जो मतलब ऑयली नेचर का होता है, लिपिड सॉल्यूबल, तो ये तो हमारा गलत हो जाएगा। थर्ड हमारा एंडोसाइटोसिस और एक्सोसाइटोसिस है, तो इनमें हमारे कुछ ही ड्रग जो होते हैं जो हमारे बड़े साइज के होते हैं मैक्रोमोलिक्यूल, जो मतलब वाटर सॉल्यूबल से पार नहीं हो पाते प्लाज्मा मेम्ब्रेन से, उन्हीं ड्रग को ये इनगल्फ निकल निकल के हमारे अंदर बाहर करते हैं। तो लास्ट में हमारा होता है पैसिव डिफ्यूजन यानी कि लिपिड सॉल्यूबल, यानी कि जिसमें हमारे मोस्ट ऑफ द ड्रग क्या करते हैं मूवमेंट करते हैं, क्योंकि मोस्टली ड्रग हमारे लिपिड नेचर के होते हैं वो हमारे इसी से मूवमेंट करते हैं। तो हमारा जो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पैसिव डिफ्यूजन हो जाएगा। तो अब अगर यहाँ पर देखें राइट आंसर हमारा क्या है, डी, यानी कि पैसिव डिफ्यूजन हो जाएगा, जो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। लगभग 90% ऑफ ड्रग हमारे इसी के थ्रू जो है मतलब मूवमेंट करते हैं। और इसमें जो हमारा मूवमेंट होता है वो होता है कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, यानी कि जो ड्रग पार्टिकल है वो हमारा हाई से लेके और लो की तरफ हमारा क्या करता है, मूवमेंट करता है, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। <clears throat> नाइन्थ क्वेश्चन के बारे में अगर हम यहाँ बात करें, क्वेश्चन आता है what is the major difference between facilitated diffusion and passive diffusion. तो अगर देखा जाए तो दोनों ही जो हमारे फैसिलिटेड या पैसिव डिफ्यूजन है वो दोनों ही हमारे क्या है, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट से मूव करते हैं, यानी कि हमारा जो हाई कंसंट्रेशन वाला एरिया है वहाँ से हमारे ये लो कंसंट्रेशन वाले एरिया की तरफ मूव करते हैं। तो इनमें डिफरेंस क्या है, तो डिफरेंस सिर्फ इतना है कि जो पैसिव वाला है वो बिना किसी की हेल्प से इस तरह मूवमेंट करता है, लेकिन जो फैसिलिटेड वाला है इसका नाम क्या है, फैसिलिटेड, कोई इसको बढ़ा रहा है। तो इसके लिए हमारे यूज़ होते हैं कुछ कैरियर बॉडीज यूज़ होती हैं, जिसको जैसे एग्जाम्पल के लिए हमारा एस एल सी अगर आपको कभी पूछा जाए सॉल्यूट ट्रांसपोर्ट को ये है, तो ये हमारा क्या है, एस एल सी वाला मतलब एग्जाम्पल हो गया, इसका कैरियर वाला यूज़ होता है। तो यहाँ पर जो पैसिव और इनमें डिफरेंस क्या है कि जो हमारा फैसिलिटेड है उसमें कैरियर मीडिएटेड ट्रांसपोर्ट है, इसमें कैरियर का हम यूज़ करते हैं और ये कैरियर के दौरान की जो एस एल सी है वो यहाँ से लेके पार्टिकल को नीचे पहुँचाता है। डाउन हिल ट्रांसपोर्ट नहीं, एनर्जी की ज़रूरत नहीं होती और इनहिबिशन भाई ये भी नहीं है। हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, कैरियर मीडिएटेड ट्रांसपोर्ट, इसमें कैरियर की हमको जो है ज़रूरत पड़ती है। अब अगर हम यहाँ लास्ट क्वेश्चन नंबर टेंथ देखें तो इसका आंसर आप यहाँ पढ़ सकते हो, वही सेम ए है हमारा। अब टेंथ क्वेश्चन के बारे में बात करें तो यहाँ बात करनी है half life is the time required to. तो बेसिकली इसमें बात की जाए तो हमें एक तरह से हाफ लाइफ को डिफाइन करना है कि भाई हाफ लाइफ हमारी क्या होती है एक्चुअल में। तो देखो सिंपल क्या होता है कि जब हम कोई भी ड्रग लेते हैं, चलो मैं यहाँ आपको समझाने के लिए लेता हूँ कि जब हम कोई भी ड्रग यहाँ पर ले रहे होते हैं तो उसमें क्या होता है, जैसे हमने कोई भी ड्रग लिया तो हमारे क्या है, जो ब्लड वेसल है उसके अंदर हमारे ये ड्रग पार्टिकल आ जाता है इस ब्लड के अंदर, ओके। अब यहाँ से जो ब्लड वेसल है यहाँ से हमारी होती है डिस्ट्रीब्यूशन। तो डिस्ट्रीब्यूशन हमारी एक बार में नहीं, ऐसा नहीं है सारा का सारा ड्रग निकल जाता है, हमारे यहाँ से कुछ ड्रग जाता है वो डिस्ट्रीब्यूट होता है, अपना यूज़ करता है और मेटाबोलाइज होने लगता है। जब वो मेटाबोलाइज होकर हमारा बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो रहा है उस टाइम हमारे यहाँ से दूसरा ड्रग आने लगता है और वो इस तरह यानी कि ये असर भी दिखा रहा है जा भी रहा है, यानी कि हमारे पूरी एक तरह से साइकिल बन जाती है। कुछ ड्रग हमारा ब्लड में यहाँ से एब्जॉर्ब भी हो रहा है, कुछ ड्रग हमारा डिस्ट्रीब्यूट भी हो रहा है, कुछ ड्रग हमारा बॉडी से बाहर भी जा रहा है। इस तरह हमारा पूरा फंडा होता है। तो वो टाइम जब हमारा जो ब्लड प्लाज्मा है, यानी कि ये जो हमारा ब्लड प्लाज्मा है इसके अंदर जो हमारा मैक्सिमम यानी कि जो हमारा पूरा का पूरा ड्रग है इस ब्लड प्लाज्मा के अंदर जब वो हाफ अमाउंट में हमारा निकल चुका होता है, यानी कि केवल हमारा मान लो हमने पाँच सौ एम जी लिया तो जब हमारा ढाई सौ एम जी ड्रग सिर्फ हमारा प्लाज्मा के अंदर रह जाएगा तो उस स्टेज को लाने में जितना टाइम हमारा रिक्वायरमेंट हुआ उस टाइम को हम जो है हाफ लाइफ बोलते हैं, यानी कि प्लाज्मा हाफ लाइफ बोलते हैं। यानी कि सिंपल यहाँ बोला जाए हमें तो हाफ लाइफ हमारी क्या है, जितना ड्रग हमको लाने में टाइम लग गया। तो change the amount of drug which मतलब ड्रग इन प्लाज्मा, यानी कि amount of drug in plasma by half, यानी कि जब हमारा ड्रग हाफ अमाउंट में रह जाए हमारे प्लाज्मा यानी कि ब्लड के अंदर ड्यूरिंग एलिमिनेशन, तो वो हमारी कहलाती है हाफ लाइफ। तो वैसे देखा जाए डेफिनेशन हमारी फर्स्ट वाली मिली चुकी है, बाकी सेकंड देखा जाए metabolize half of introduced drug into active metabolite, active में नहीं है। फिर absorb half of an introduced, ये भी नहीं है हमारे।
Bind the half of individual drug to plasma protein, ये भी नहीं है, यानी कि हमारा सेम पहला इसका आंसर हो जाएगा कि जब हमारा ड्रग है वो हाफ अमाउंट में रहता है हमारे ब्लड के अंदर, हाफ निकल चुका हो बाहर, वो कंडीशन हमारी हाफ लाइफ कहलाती है यहाँ पर, ठीक है। तो सिंपल था ये हमारा फंडा था। बाकी यहाँ पर आंसर आप देख सकते हो ए है, बाकी इनको आप जो है स्टडी कर सकते हो, आपको और डिटेल स्टडी यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। चलिए बाकी अब अगर यहाँ बात करें, एक क्वेश्चन जो मैंने आपसे पूछना था वो है most drug and metabolites are excreted by, यानी कि एक मेथड आपको बताना है कि कौन सा ड्रग अपना मोस्टली इन्हीं मेथड से एक्सक्रीट आउट होता है, the kidney, the bile, lungs, the perspiration. तो इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना और लिखकर जरूर बताना है। इससे क्या होता है ना, आपका थोड़ा हेल्प हो जाती है, आपको सब चीज़ें याद रहती हैं। तो ये आपको कमेंट्स में लिख के जरूर बताना। बाकी इसका आंसर मैं या कमेंट्स में या फिर नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो ये हमारी पहली वीडियो आपको कैसी लगी, सारा कुछ समझ आया या नहीं आया आप बता सकते हो। एक्सप्लेन मैंने डायरेक्टली कर दिया, ये पीछे एक्सप्लेनेशन दे रखा है तो ये भी आपको मिल जाएगा। बाकी अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो ये भी आप बता सकते हो, मैं कहीं ना कहीं ट्राई करूँगा आपको ये अवेलेबल कराने की। बाकी बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट किसी एमसीक्यू वीडियो में। तब तक friend thank you, take care, आप सभी लोग अपना अपनी फैमिलीज का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।